Hello friends, welcome to this channel. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं jharkhand b.Ed entrance exam के लिए इंग्लिश के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट ही नहीं बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों यहाँ पे जो हम टॉपिक बताने वाले हैं ये सब वो टॉपिक हैं जिससे हर साल जो है वो क्वेश्चन पूछा जाता है। यहाँ पे आपको टॉपिक के साथ हम क्वेश्चन का वेटेज भी बताने वाले हैं, ठीक है, कि कौन से टॉपिक से कितने क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर आप लोग कम टाइम में इंग्लिश की अच्छी खासी तैयारी करना चाहते हैं तो आप बस ये टॉपिक्स को पढ़ के एग्जाम में जरूर जाइएगा, क्योंकि यही वो टॉपिक है जो आपको इंग्लिश में स्कोर करवा सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों और एक बात, अगर आप लोगों ने हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को का वीडियो नहीं देखा है तो चैनल के प्लेलिस्ट में चले जाइए, वहाँ पे आपको जो है वो वीडियो मिल जाएगा, उसे भी देख लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं कि इंग्लिश में टॉप टेन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन सी है। दोस्तों पहला टॉपिक है फ्रेजेज एवं इडियम्स, यानी कि जिसे हम हिंदी में वाक्यांश या फिर मुहावरा कहते हैं। दोस्तों यह टॉपिक जो है वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आपके एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आपके इडियम से एक क्वेश्चन पूछा जाएगा तो फ्रेज से नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। और अगर कभी-कभी फ्रेजेज या फिर इडियम्स दोनों से पूछे जाते हैं तो आप इसे अच्छे से पढ़ लीजिएगा। देखिए अगर आप इसे पढ़ लेते हैं तो आपको केवल बीएड का एंट्रेंस एग्जाम में ही ये काम नहीं देने वाला है, बल्कि अगर आप सीटेट के एग्जाम दोगे या फिर कोई भी टीचिंग एग्जाम दोगे तो वहाँ भी यह बहुत इंपॉर्टेंट आपका रोल करने वाला है। तो चलिए नेक्स्ट टॉपिक है एंटोनिम्स, यानी कि विलोम शब्द, अपोजिट वर्ड। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको भी आप पढ़ लीजिएगा। यहाँ से आपको जो है वो एक क्वेश्चन पूछा जाता है। तीसरा में है सिनोनिम्स, यानी कि समानार्थी, पर्यायवाची शब्द जिसे हम लोग कहते हैं। तो यहाँ से भी आपका एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनता है। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस चौथे नंबर पे है, यानी कि अनेक शब्दों के लिए जो एक शब्द कहा जाता है वहाँ से भी आपका एक क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में बनता है। तो ये सब बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको जरूर पढ़ना है। देखिए अब ये सब आप कहाँ से पढ़ोगे, तो आपको एक लिस्ट प्रोवाइड करवा दूंगा मैं एंटोनिम्स का, सिनोनिम्स का, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस का, वहाँ से आप जो है इसे पढ़ लेना। उससे बाहर जो है वो आपके एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्रामर का टॉपिक आपका है प्रीपोजिशन। यहाँ पे आपको जो है वो fill in the blanks type का क्वेश्चन पूछा जाता है और उसमें से आपको चार ऑप्शन दे रखा होता है कि कौन सा यहाँ पे प्रीपोजिशन जो है वो फिल होगा। ओके, तो आप इसे भी अच्छे से पढ़ लीजिएगा। यूजेज जो है जैसे कि अधिकांश फॉर का, ऑफ का, ये सब का यूज जो है वो आपको अच्छे से पढ़ लेना। यही सबसे रिलेटेड ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। एट हो गया, द हो गया, ठीक है, तो आप इसे जो है वो अच्छे से पढ़ लेना। नेक्स्ट टॉपिक है टेंस। देखिए टेंस से रिलेटेड भी आपका क्वेश्चन पूछा जाता है फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्म में, ठीक है। आपको दे दिया जाता है कि फ्यूचर टेंस का कोई वर्ड यहाँ पे आपको मेंशन करना होता है फिल इन द ब्लैंक्स में, तो वो आपको इस टाइप में क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर आप लोगों ने इंग्लिश का सेट देखा होगा, इंग्लिश का सेट वन और सेट टू जो है वो चैनल में आ चुका है, अगर आप लोगों ने देखा होगा तो उसमें इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक की बात करें तो आर्टिकल्स है।
आर्टिकल्स ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आपको द का उपयोग, ए एन का उपयोग जो है वो आना चाहिए कि कहाँ पे इन लोग का उपयोग होता है। ओके, चलिए आगे देखते हैं दोस्तों। एट नंबर का, एट नंबर में आपका वर्ड कन्वर्जन, ठीक है। देखिए आपको क्वेश्चन में दे दिया जाता है कभी कभी कि नाउन इसको वर्ब में कन्वर्ट करें, ये पूछा जाता है, या फिर आपको वर्ब दे दिया जाएगा और उसको नाउन में कौन सा वर्ड होगा वो आपको बताना होता है, या फिर आपको दे सकता है कि एडजेक्टिव एक दे दिया उसका नाउन फॉर्म बताना है, या फिर नाउन दे रखा है उसका एडजेक्टिव फॉर्म बताना है। कभी कभी देखा जाता है कि सिंगुलर फॉर्म से आपको प्लुरल में बताना है कि एक वचन दे रखा है उसका बहुवचन क्या होगा। ओके, ये हिंदी के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। या फिर आपको बहुवचन दे रखा है, एक वचन में उसको क्या कहते हैं, ये आपको बताना होता है। तो यहाँ से आपका जो है एक से दो क्वेश्चन पूछे जाती है। नाइन टॉपिक की बात करें तो देखिए करेक्ट द सेंटेंस, सेंटेंस दिया रहता है उसमें से आपको उसको सुधारना होता है। ओके, तो यहाँ से आपका एक से दो क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है। इसमें जनरली क्या आता है कि फाइंड द करेक्ट सेंटेंस. देखिए चार ऑप्शन दे रखेगा, उनमें से तीन ऑप्शन गलत रहता है, एक ऑप्शन जो है वो सही रहता है। तो ये भी पूछ सकता है कि find out the correct sentence, या फिर आपका तीन ऑप्शन सही है एक ऑप्शन गलत है तो आपसे पूछ सकता है कि find out the incorrect sentence. तो ऐसे क्वेश्चन जो है वो इसमें पूछे जाते हैं और जनरली एक से दो क्वेश्चन यहाँ से आ ही जाता है। अब देखिए जो लास्ट टॉपिक है find out the errors in part of sentence. एक सेंटेंस दे रखा हो, कोई वर्ड वहाँ पे मिस्टेक से डाल देता है और आपको वहाँ से उसे फाइंड आउट करना होता है। तो यहाँ से भी बहुत ही ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको पढ़ के जरूर जाना है। दोस्तों ये सब जितने भी टॉपिक हम बताएं ये सब आप अगर अच्छे से यहाँ अभी ही पढ़ लेते हो तो आपको सीटेट में या फिर कोई भी टेट का एग्जाम देते हो, ओके, तो उसमें से जहाँ जहाँ इंग्लिश पूछा जाता है तो यही सब टॉपिक जो है वो वहाँ भी जनरली आती है। ओके, तो आप इसे अच्छे से एकदम पूरा पढ़ लीजिए। गारंटी है आपका इंग्लिश में जो पंद्रह मार्क्स का एग्जाम होता है, पंद्रह में से बारह से तेरह मार्क्स जो है वो आपका सिक्योर है, कहीं नहीं जाने वाला है। तो बस आप इतने टॉपिक्स पे फोकस कीजिए, आपके पास टाइम बहुत कम है, आप अच्छा स्कोर कर सकते हो। हिंदी का इंग्लिश इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का वीडियो आप नहीं देखे हो तो जाके देख लीजिए। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। ओके, जल्द से जल्द हम रीजनिंग और टीचिंग एप्टीट्यूड से रिलेटेड भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स अपलोड कर देंगे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।